Hello friend, YT study zone के हमारे इस एजुकेशन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं क्राउन सामान्य ज्ञान के इस बुक के दो हॉट टॉपिक को, मोस्ट टाइम पे चैप्टर को, जिनके नेम है भारत पर तुर्कों का आक्रमण, और जो सेकंड टॉपिक हम कवर करेंगे उसका नाम है मध्यकालीन भारतीय इतिहास के स्रोत। तो जितने भी हमारे ओल्ड एस्पिरेंट हैं, जितने भी हमारे ओल्ड स्टूडेंट हैं, उन सभी से रिक्वेस्ट ये है कि ये बुक को आप ओपन कर लीजिएगा। पेज नंबर आपका होगा 49, उस पर आपको मिलेगा चैप्टर नंबर 2.5, तो उसको ओपन करिए। और जितने बच्चे नए हैं, जिनके पास ये बुक नहीं है, तो मार्केट से जाके इस बुक का परचेस करिए, क्योंकि ये बुक वो बुक है जो सभी वनडे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। I hope so आप मेरी बातों को समझ पाए होंगे। तो चलिए बिना वक्त गवाए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। सो टॉपिक है आपका भारत पर तुर्कों का आक्रमण। सो, अगर हम पहला पैराग्राफ पढ़ें तो यहाँ से हमको ये जानने को मिलता है कि भारत की भूमि के अंदर तक प्रवेश करने का श्रेय गजनवी वंश का जो सुल्तान था महमूद, इसको जाता है। लेकिन अगर हम बात करेंगे कि भारत में राज्य स्थापित करने का श्रेय किसे जाता है, तो वो था आपका संसबनी वंश के मोहम्मद गौरी को। ठीक है, मोहम्मद गौरी का संबंध किस वंश से है, तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ध्यान रखना है, इसका संबंध है आपका संसबनी वंश से। ठीक है, ये क्या था, संसबनी वंश का एक शासक था मोहम्मद गौरी। ये वाला क्वेश्चन आपका एसएससी एग्जाम में और ख़ास तौर पे आपका एसएससी सीजीएल में दो तीन बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। आगे बात करते हैं महमूद गजनवी के बारे में। देखिए, महमूद गजनवी ये जो आपका शासक था, इसका शासनकाल नौ सौ अट्ठानवे से लेकर के एक हज़ार तीस ईस्वी तक था। और यामनी वंश, जिसे हम गजनवी वंश भी कहते हैं, गजनवी वंश का एक अन्य नाम भी है, इसको बोलते हैं यामनी वंश, इसको इस नाम से भी जाना जाता है। और ये ईरान के शासकों की क्या थी, एक छोटी सी शाखा थी। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना है अल्पतगीन के बारे में। देखिए, अल्पतगीन ने इस वंश का यह एक स्वतंत्र इसने राज्य स्थापित किया था। अब अल्पतगीन से संबंधी आपको एक फैक्ट यहाँ पर साइड में बुक में लिख लीजिएगा, 1932 की घटना। ठीक है, 1932 ईस्वी में अल्पतगीन नामक एक तुर्क सरदार ने, ये क्या था, एक तुर्क सरदार था, इसने गजनी साम्राज्य की स्थापना करी थी। और इसकी राजधानी क्या थी, इसकी राजधानी थी आपकी गजनी। ठीक है, क्या राजधानी थी इसकी, गजनी। इसकी राजधानी भी एग्जाम में दो तीन बार पूछी गई है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला पॉइंट देखते हैं कि उसके बाद अल्पतगीन के बाद में उसका दामाद, जिसका नाम था क्या, सुबुक्तगीन, ये गद्दी पर बैठा और इसने राज्य संभाला। सीधे आप मूव करेंगे अब इसकी मृत्यु की ओर कि सुबुक्तगीन की मृत्यु के बाद में उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में मोहम्मद 27 वर्ष की अवस्था में गजनी के तख्त पर बैठा और एक हज़ार सत्ताईस तक इसने शासन किया। याद रखना, 27 वर्ष की अवस्था में ये गजनी के तख्त पर बैठा और 1030 तक इसने शासन किया। और यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसने कुल कितने आक्रमण करे थे भारत के अंदर? तो इसने भारत पर सत्रह बार आक्रमण करे थे। Most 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 time fact ये है, अंडरलाइन करिएगा इसको, क्योंकि इसकी आक्रमण की संख्या दो तीन बार आपके एग्जाम में पूछी गई है। जस्ट मैं आपको बताना चाहूँगा कौन कौन सा एग्जाम था वो। सो डेट थी आपके आरआरबी महेंद्र घाट सत्ताईस नौ दो हज़ार सात, वहाँ ये क्वेश्चन पूछा गया था कितनी बार इसने आक्रमण किया था, तो ये कहना सत्रह बार। रीज़न क्या था भाई आक्रमण करने का रीज़न सिंपल ये होता है, या तो अपने धर्म का प्रचार करना, इस्लाम धर्म की प्रतिष्ठा को स्थापित करना और भारत की संपत्ति को लूटना, ये इसका मेन उद्देश्य था। अब दोस्तों महमूद का जो प्रथम आक्रमण हुआ था वो कब हुआ था? एक हज़ार ईस्वी में हुआ था। और इसका दूसरा आक्रमण कब हुआ था? ठीक इसके एक वर्ष बाद हुआ था। हिंदू शाही राजा जयपाल के विरुद्ध ये वॉर हुआ। अगला पॉइंट आपको ध्यान रखना है, एक हज़ार नौ की घटना है कि एक हज़ार नौ ईस्वी में मोहम्मद ने जयपाल के पुत्र आनंदपाल को पराजित किया और एक हज़ार चौदह ईस्वी में उसने क्या करा, थानेश्वर को लूटा। थानेश्वर का जो मंदिर है ना, उसको इसने क्या करा, लूटा। और उसके बाद एक हज़ार अट्ठारह एक हज़ार अट्ठारह ईस्वी में कन्नौज पर इसने आक्रमण कर लिया और आगे चलकर उसने मथुरा वृंदावन पर भी आक्रमण किया और वहाँ से अपार संपत्ति लूटी। देखिए जो पुराने शासक होते थे उनका मेन उद्देश्य क्या होता था, संपत्ति को लूटना और उस संपत्ति को लूट करके अपने राज्य में ले जाना और उसको और भी अधिक मजबूत बनाना, बस यही इनका मेन उद्देश्य होता था, लूट खसोट करना। इन शॉर्ट में कहने का अर्थ हमारा ये है। सो आगे बात करते हैं एक हज़ार पच्चीस में क्या हुआ। एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में महमूद ने सोमनाथ, ये कहाँ पर स्थित है, गुजरात पर आक्रमण करके एक भव्य शिव मंदिर को लूटा और मंदिर को पूर्णतः क्या करा इसने, नष्ट कर दिया। और इस समय यहाँ का शासक कौन था? उस समय शासक था आपका भीम प्रथम। ठीक है, कौन था? भीम प्रथम। इस शासक का नाम भी आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, सी एच एस एल में बाईस तीन दो हज़ार बारह में ये भीम प्रथम के बारे में आपसे पूछा गया है। उस समय शासक कौन था? तो उस समय शासक था भीम प्रथम। नेक्स्ट पॉइंट है कि महमूद का अंतिम अभियान कौन सा था? तो वो था एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी में जाटों के विरुद्ध एक रिवॉल्ट हुआ था, एक युद्ध हुआ था। और इसकी मृत्यु कब हुई थी? इसकी मृत्यु हुई थी आपकी एक हज़ार तीस में। कब हुई थी? वन ज़ीरो थ्री ज़ीरो में। अल बरूनी की रचना, अल बरूनी की रचना किताबुल हिंद, जिसको हम कहते हैं तारीख़ हिंद, ये किस भाषा की एक रचना है? तो इसकी भाषा आपकी है अरबी भाषा। और अल बरूनी ने दो संस्कृत पुस्तकों का अरबी में अनुवाद भी किया था। एक पुस्तक है आपकी क्या, साख्य, और दूसरी पुस्तक का नाम क्या आपका, महाभाष्य। रचनाकार कौन थे महाभाष्य के? पतंजलि। और साख्य के कौन थे? कपिल मुनि। अगला पॉइंट देखते हैं कि शिहाबुद्दीन उर्फ मोहिउद्दीन मोहम्मद गौरी, गौरी वंश का उदय बारहवीं शताब्दी के मध्य हुआ था और यह तुर्कों का संसबनी वंश था जो पूर्वी ईरान से आकर के क्या आकर के गौर प्रदेश में आकर के बस गया। मोहम्मद गौरी ने बारहवीं शताब्दी में भारत पर आक्रमण किया और यहाँ पर अपने राज्य की इसने क्या करी थी, स्थापना करी थी। और मोहम्मद गौरी का प्रथम आक्रमण कब हुआ था? तो मोहम्मद गौरी का प्रथम आक्रमण हुआ था आपका एक हज़ार पिछहत्तर में। कब हुआ था? एक हज़ार पिछहत्तर ईस्वी में इसने मुल्तान पर इसने आक्रमण किया। और यह आक्रमण कौन से दर्रे से होकर के हुआ था? तो इसमें जो इसकी दर्रे ने हेल्प करी थी वो दर्रे का नाम था आपका गोमल दर्रा। और इसके बाद इसने उच्च को भी जीत लिया था। अगला पॉइंट देखते हैं, एक हज़ार अठहत्तर ईस्वी में गौरी ने गुजरात पर आक्रमण किया था। कर लीजिए इसको आप लोग प्लीज़ हाईलाइट। देखिए जो पॉइंट आपको दिए जा रहे हैं हाईलाइट करने के लिए, उन सभी पॉइंट को प्लीज़ अपनी बुक में आप लोग अंडरलाइन करते चलिएगा, क्योंकि ये वो फैक्ट हैं जो एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। ठीक है, केवल सुनना नहीं देखना नहीं है, आपको बुक को अंडरलाइन भी करना है। बुक को या तो मार्केट से परचेस कर लीजिएगा या फिर आप ऑनलाइन भी बुक को परचेस कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया गया है। अगला पॉइंट देखते हैं दोस्तों, लेकिन मूलराज द्वितीय ने आबू पहाड़ के पास में गौरी को हरा दिया और यह भारत में गौरी की पहली पराजय थी। याद रखना, जो भारत के अंदर मोहम्मद गौरी की जो पहली पराजय हुई थी वो कहाँ पे हुई थी? वो हुई थी आबू पहाड़ी के पास। ठीक है, आबू पहाड़ी के पास। आबू कहाँ पर है? वही माउंट आबू वाला। ठीक है, अगला पॉइंट देखते हैं, ग्यारह सौ उनहत्तर वन वन सेवन नाइन ईस्वी में गौरी ने पेशावर को जीता और ग्यारह सौ पचासी ईस्वी में सियालकोट को जीता। उसके बाद उसके ठीक एक वर्ष बाद ग्यारह सौ छियासी ईस्वी में उसने संपूर्ण पंजाब को जीत करके गजनवी का राजवंश क्या करा, पूरी तरह से समाप्त कर दिया। अब यहाँ पर कुछ युद्ध और इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए। पहला युद्ध है आपका तराइन का प्रथम युद्ध। हुआ कब था? ग्यारह सौ इक्यानवे में। कहाँ पर? भटिंडा के निकट। ठीक है, जिसमें पृथ्वीराज तृतीय ने मोहम्मद गौरी को पराजित किया था। वॉर किसके मध्य हुआ था? पृथ्वीराज तृतीय और मोहम्मद गौरी के बीच में। ठीक है, मोहम्मद गौरी को क्या करा इसने? पराजित किया। पृथ्वीराज तृतीय ने मोहम्मद गौरी को पराजित कर दिया। अगला वॉर हुआ तराइन का सेकंड वॉर। ये युद्ध ठीक इसके एक वर्ष बाद हुआ था, जिसमें मोहम्मद गौरी विजय रहा था। पहले में हार गया था, दूसरे में क्या हो गया, तख्ता पलट हो गया और पृथ्वीराज थर्ड को इसने कैद कर लिया और उसके बाद उसको मृत्युदंड दे दिया। अगला पॉइंट है आपका चंदावर का युद्ध। कब हुआ था? चंदावर का युद्ध हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे में। जयचंद को पराजित करके उसे उसने मार डाला। ठीक है, याद रखना मोहम्मद गौरी और जयचंद के मध्य ये वॉर हुआ था। अब बात करते हैं ग्यारह सौ तिरानवे के बारे में। ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में गौरी का एक गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक ने मेरठ और दिल्ली को जीत लिया। अब कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में आपको ध्यान रखना है कि इसका शासनकाल कब से कब तक का था। जब हम गुलाम वंश के बारे में डिस्कस करेंगे ना, कुतुबुद्दीन ऐबक, आराम शाह, इल्तुतमिश वगैरह वगैरह, वहाँ पे हम इस टॉपिक को भी कवर करेंगे। लेकिन फिर भी चाहो तो आप साइड में हल्का सा लिख सकते हैं। बारह सौ छः से लेकर के बारह सौ दस तक इसका कुल क्या था, इसका शासनकाल रहा।
अभी हम बात करें कि मोहम्मद गौरी के बारे में। फिर क्या करा इसने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने मेरठ और दिल्ली को जीता और ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में दिल्ली भारत में गौरी के राज्य की राजधानी बन गया था। आगे बात करते हैं ऐबक ने क्या करा। ऐबक ने ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में अजमेर को जीता। कब जीता था? ग्यारह सौ चौरानवे में अजमेर को जीता ऐबक ने और वहाँ पर हिंदू एवं जैन मंदिरों को नष्ट करके उनके अवशेषों से दिल्ली में कुवैत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किया था। याद रखना, कुवैत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किस प्रकार से किया था? ग्यारह सौ चौरानवे में इसने अजमेर को जीता था और वहाँ पर जो भी मंदिर थे, चाहे वो हिंदू धर्म के मंदिर हो चाहे वो जैन धर्म के मंदिर हो, उसको लूटा खसोटा, दीवारें तोड़ी उसकी, उसमें जो गोल्ड मिला उसका गोल्ड को इन्वेस्ट कर दिया उसने कहाँ पर? कुवैतुल इस्लाम मस्जिद के अंदर, राइट। और उसके बाद ग्यारह सौ छियानवे ईस्वी में अजमेर में संस्कृत विश्वविद्यालय के स्थान पर उसने अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद बनवाई। किसने बनवाई? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किसको नष्ट करके? अजमेर में जो संस्कृत विश्वविद्यालय था उसको नष्ट करके उसके स्थान पर, उस जगह पर इसने ये मस्जिद का निर्माण किया। ये ऐसी होता था, कहीं से लूटा खसोटा धन कहीं और जगह इन्वेस्ट कर दिया, अपने धर्म को इसने क्या करा, प्रचार प्रसार करना स्टार्ट कर दिया। आगे बात करते हैं बारह सौ पाँच ईस्वी में गौरी का अंतिम मुकाबला खोखरों के साथ हुआ था और मोहम्मद गौरी ने जब वापस गजनी ये जा रहा था तो दमयक नामक स्थान पर, क्या नाम है स्थान? दमयक नामक स्थान पर पंद्रह मार्च बारह सौ छह ईस्वी में उसकी हत्या कर दी गई थी। इसकी हत्या कब हुई थी? पंद्रह मार्च बारह सौ छह में। इसकी मृत्यु कब हुई थी? पंद्रह मार्च बारह सौ छह में, राइट। तो ये फैक्ट आपको ध्यान रखना है। एसएससी जीडी कांस्टेबल में दो से तीन बार इसका ये वर्ष पूछा गया है, मृत्यु का वर्ष। आगे बात करते हैं बारह सौ छह में ईस्वी में गौरी की मृत्यु के बाद ऐबक ने भारत में गुलाम वंश की स्थापना करी थी। अब गुलाम, गुलाम वंश क्यों कहा गया है? क्योंकि ये दोस्तों किसका गुलाम था? अभी आपने देखा ना, तो ये गुलाम था मोहम्मद गौरी का। देखिए यहाँ पे लिखा था ना कि गौरी के गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक ने, अब जब ये मर गया गौरी, इसकी मृत्यु हो गई, तो पूरा सिंहासन किसको मिल गया? इसको मिल गया। तो ये क्या था? गुलाम था इसका। तो इसने इसी को, इसी नाम से अपने वंश की स्थापना कर दी थी, गुलाम वंश। सो अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे विस्तार पूर्वक, लेकिन पहले हम जानते हैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास के स्रोत। अगर हमको मध्यकालीन भारतीय इतिहास को अच्छे से जानना है तो हमारे पास क्या होंगी? काफ़ी सारी पुस्तकें हैं और उस पुस्तक के लेखक कौन है ये आपको ध्यान रखना है। पहली जो पुस्तक है इसका नाम है आपका हसन निज़ामी, ये लेखक का नाम है और इन्होंने जिस पुस्तक को लिखा था उसका नाम है ताजुल मासिर, ठीक है, ताजुल मासिर। सो आगे बात करते हैं अलबरूनी। अलबरूनी लेखक हैं और इनके द्वारा जो लिखी गई पुस्तक है उसका नाम है तहकीक हिंद। तहकीक हिंद किसने लिखी है? तो ये लिखी है अलबरूनी ने। नेक्स्ट पॉइंट है आपका अमीर खुसरो।
अमीर खुसरो के द्वारा खजान उल फुतह और तुगलकनामा पुस्तक लिखी गई थी। और याहिया बिन, याहिया बिन एक लेखक है जिन्होंने पुस्तक लिखी थी तारीख़ मुबारक शाही। और एक है आपके अमीर हसन, इनकी पुस्तक का नाम है फबाद उल फुहाद, ठीक है, फबाद उल फुहाद। अगला पॉइंट देखते हैं हम लोग कि इबन बतूता, ये कौन था? विदेश यात्री था, ठीक है। ये मोरक्को का एक यात्री था जो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। इसकी एक फेमस रचना है जिस रचना का नाम है आपका रेहला। मोस्ट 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 टाइम पे पुस्तक है रेहला। पुस्तक के लेखक कौन है? इबन बतूता। कहाँ का था ये यात्री? तो ये था आपका मोरक्को का रहने वाला। अगला पॉइंट देखते हैं यहाँ पर अब्दुल रज्जाक, ये एक ईरानी राजदूत था, ठीक है, और ये देवराय तृतीय के शासनकाल में भारत आया था। किसके शासनकाल में आया था ये? तो ये आया था देवराय द्वितीय के शासनकाल में। और इबन बतूता जो आया था ये कहाँ पे आया था? मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। इसको भी कर लीजिएगा आप लोग अंडरलाइन। नेक्स्ट पॉइंट है मार्को पोलो। मार्को पोलो तेरहवीं शताब्दी ईस्वी में भारत आया था। अगला पॉइंट है आपका बारबोसा, ये एक पुर्तगाली यात्रा था, यात्री था और इसने विजयनगर की शासन व्यवस्था का विवरण दिया। अगला पॉइंट है आपके सामने केवल शासक, ठीक है, शासक के स्मारक। तो ऐबक का मकबरा कहाँ पर है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा स्थित है आपका लाहौर के अंदर। और शेर शाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका सासाराम। सासाराम कहाँ पर है? बिहार पर। बाकी दोस्तों आज के इस वीडियो में बस के इतना ही। और जितने भी हमारे ओल्ड स्टूडेंट हैं, ठीक है, वो सभी बच्चे मुझे मुग़ल कालीन जितने भी मकबरे हैं, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, इन सभी के मकबरे कहाँ पर स्थित है ये आप मुझे कमेंट जरूर करिएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए। मिलता हूँ जल्दी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Bye bye and take care.